नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है special chemicals का प्रोडक्शन करने वाली Anupam Rasayan को उसके 760 crore रुपीस के IPO के लिए capital market regulator SEBI से अप्रूवल मिल गई है। कंपनी ने IPO के लिए दिसंबर में डॉक्यूमेंट जमा कराए थे। उसके बाद कंपनी को SEBI की तरफ से 26 फरवरी को जरूरी ऑब्जर्वेशन मिल गया था। कोई भी कंपनी IPO, एफपीओ या राइट इश्यू की प्लानिंग करती है तो उसे SEBI की तरफ से जरूरी ऑब्जर्वेशन कराना होता है। Anupam Rasayan के IPO को लेकर तैयार डॉक्यूमेंट में कहा गया है कि IPO से मिलने वाले अमाउंट का इस्तेमाल मेनली लोन पेमेंट में किया जाएगा। नेक्स्ट अपडेट है, Life Insurance Companies अपने term plans के premium बढ़ाने की तैयारी में है। इसकी वजह है कि Life Insurance Companies को फाइनेंशियल प्रोटेक्शन देने वाले कई री इंश्योरर्स ने प्योर प्रोटेक्शन कवर्स के अंडर राइटिंग पोर्टफोलियो के लिए दरें बढ़ा दी हैं। इंश्योरेंस डिस्ट्रीब्यूटर्स के अकॉर्डिंग कुछ Life Insurance Companies ने संकेत दिए हैं कि term plans के रेट 1 अप्रैल 2021 से बढ़ सकते हैं, जब नए री इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट्स लागू होंगे। जो इंश्योरेंस कंपनीज term plans महंगा कर सकती हैं उनमें Max Life Insurance, Tata AIA Life Insurance, India First Life और एगॉन लाइफ शामिल हैं। नेक्स्ट अपडेट है, Andhra Pradesh और Telangana की सबसे बड़ी corporate health care group Krishna Institute of Medical Sciences fund collect करने के लिए IPO लाने की तैयारी में है। KIMS ने IPO लॉन्च करने के लिए मार्केट regulator SEBI के पास एप्लीकेशन जमा की है। अपने ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस में KIMS ने कहा है कि वो इस IPO के लिए 200 crore रुपीस के फ्रेश शेयर्स जारी करेगी और 2 crore 13 lakh 40,000 equity shares company के प्रमोटर्स और current investors offer for sale के जरिए जारी करेंगे। इस IPO के जरिए कलेक्ट किए गए फंड का इस्तेमाल कंपनी अपना लोन उतारने और जनरल कॉर्पोरेट एक्सपेंसेस को पूरा करने के लिए करेगी। नेक्स्ट अपडेट है, अगर आप सस्ते में property खरीदने की तलाश कर रहे हैं तो देश का सबसे बड़ा सरकारी bank State Bank of India आपको ये मौका दे रहा है। बैंक property की नीलामी कर रहा है। ये Mega E-auction 5 मार्च से किया जाएगा। एसबीआई द्वारा नीलाम की जाने वाली property में हाउसिंग, रेजिडेंशियल, कमर्शियल, इंडस्ट्रियल जैसे एसेट्स शामिल हैं। आपको बता दें कि बैंक की तरफ से टाइम टाइम पर डिफॉल्टर से रिकवरी के लिए इस तरह की मॉर्टगेज property की नीलामी की जाती है। नेक्स्ट अपडेट है, Walmart के ओनरशिप वाली E-commerce company Flipkart ने अपने leadership में बदलाव किया है। कंपनी ने यूनिलीवर के फॉर्मर ग्लोबल एग्जीक्यूटिव हेमंत बद्री को सप्लाई चेन ऑपरेशंस के लिए सीनियर वाइस प्रेसिडेंट अपॉइंट किया है। इसके अलावा Flipkart दो दूसरे सीनियर एग्जीक्यूटिव्स के रोल्स में चेंजेस और एक्सपेंशन कर रही है। बद्री यूनिलीवर में world wide planning, customer service और यूरोप ऑपरेशनल प्लानिंग के वाइस प्रेसिडेंट थे। उनकी अपॉइंटमेंट का अनाउंसमेंट Flipkart के ग्रुप सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति ने एम्प्लॉइज को भेजे ईमेल के जरिए की है। Flipkart में leadership में हुए बदलाव 1 मार्च 2021 से इफेक्टिव होंगे। नेक्स्ट अपडेट है, दिल्ली की सड़कों पर जल्द ही 300 Electric Buses में सफर किया जा सकेगा।
दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन ने 300 Electric Buses खरीदने को लेकर बिड्स को अप्रूवल दे दिया है। ये 300 Electric Buses अक्टूबर से आनी शुरू हो जाएंगी और अगले साल फरवरी तक सभी बसों को बेड़े में शामिल कर लिया जाएगा। ये 300 Electric Buses एयर कंडीशन्ड और लो फ्लोर होंगी। इनमें सीसीटीवी, जीपीएस समेत सभी मॉडर्न फैसिलिटीज होंगी। नेक्स्ट अपडेट है, IRCTC के शेयर्स में आज गिरावट देखी गई। इससे पहले कल शाम रेल मिनिस्ट्री ने IRCTC को सभी तरह के मोबाइल केटरिंग के कॉन्ट्रैक्ट्स खत्म करने को कहा है। मिनिस्ट्री ने रेगुलेटर को दी गई जानकारी में बताया है कि IRCTC को सभी मोबाइल केटरिंग कॉन्ट्रैक्ट्स रद्द करने होंगे, फिर चाहे वो ट्रेन से यात्रा करने वाले पैसेंजर्स को बेस किचन में तैयार किया गया खाना ही क्यों ना परोस रहे हों। ट्रेन में मोबाइल केटरिंग की फैसिलिटी 2014 में शुरू की गई थी, जिसमें यात्री अपने फेवरेट ब्रांड से ऑनलाइन फूड ऑर्डर कर सकते थे और पैसेंजर्स को उनका ऑर्डर किया हुआ फूड उनके बर्थ पर डिलीवर होता था। नेक्स्ट अपडेट है, e-commerce company Flipkart online travel aggregator Cleartrip में controlling stake खरीदने के लिए बातचीत के दौर में है। Flipkart ट्रैवल सेगमेंट में अपनी प्रेजेंस चाहती है। आपको बता दें कि Flipkart का ओनर्स राइट अमेरिका की लीडिंग कंपनी Walmart के पास है। इस एक्विजिशन का टारगेट मेक माई ट्रिप, यात्रा, बुकिंग डॉट कॉम और ईज माई ट्रिप जैसे दूसरे डोमेस्टिक travel aggregator companies के कंपैरिजन में मजबूती हासिल करना है। देश में डोमेस्टिक इकोनॉमी कोरोना की मार से उबरते हुए रिकवरी की राह पर है। ऐसे में इंडियंस जो काफी टाइम से अपने घरों में बंद थे, एक बार फिर टूरिज्म की तरफ रुख कर रहे हैं। कंपनी इन बदलते हालातों का फायदा उठाना चाहती है। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।